हेलो एवरीवन वेलकम नौवी विल स्टड़ी सब्जेक्ट रिसेंट एडवांसेज ऑफ दे डी आर्टी पार्ट सेकेंड जिसमें अपन अल्ट्रा सोनोग्राफी डैट मेंस यूएसजी पढ़ रहे थे उसी टोपिकों आगे की तरफ continue करते हुए अपने स्टार्ट करते हैं अल्ट्रा सोनोग्राफी यूएसजी आगे का पढ़ने से पहले एक बार जो लास्ट क्लास में पढ़ा था उसको shortly revise कर लेते हैं तो लास्ट क्लास में अपने स्टार्ट किया था अल्ट्रा सोनोग्राफी ultrasonography के introduction के बारे में पढ़ा था अपने introduction introduction में अपने यही पढ़ा था कि ultrasound waves की साहता से किया जाने वाला diagnostic procedure जिसमें अपन human body से related कोई भी pathological condition या फिर कोई भी disease को diagnose करते हैं उस procedure को अपन ultrasonography कहते हैं ठीक है then उसके बाद में अपने basic principle पढ़ा था basic principle में यही था कि ultrasonography जो procedure वो किस सिध्धान्थ पे work करता है तो इसका जो basic principle था वो थी ultrasound waves यानि ultrasound waves की साहता से यहां पे अपन human body से related कोई भी जो pathological condition है या फिर कोई भी disease condition है उसको अपन diagnose करते हैं ठीक है फिर basic principle पढ़ने के बाद में हमने ultrasound waves की कुछ properties या फिर कुछ terminologies के बारे में discuss किया था जिन में से first अपनी थी velocity velocity of the ultrasound wave उसके बारे में भी अपने discuss किया था वहाँ पे अपने यह पढ़ा था कि जो velocity होती है ultrasound wave की वो depend करती है density of the material और वहाँ पे अपने यह भी पढ़ा था कि जिस material के density जदा होगी वहाँ पे ultrasound की velocity जदा पाई जाएगी और जिस material के density कम होगी वहाँ पे ultrasound की velocity कम पाई जाएगी दूसरा इसको अपने compressibility से भी relate किया था compressibility यानि कि compression कितना हो सकता है आपके material में अगर अपन बात करें compressibility और density तो ये दोनों एक दूसरे के क्या होती है inversely proportional यहानि कि जिस material की compressibility ज़ता होगी उसकी density कम होगी जिस material की density ज़ता होगी उसकी compressibility कम होगी ठीक है तो यहाँ पर अपन ने बात की कि velocity आपकी directly proportional कि इसके होती है density जिसकी density ज़्यादा उसकी वहाँ पे ultrasound के velocity ज़्यादा अब density आपकी compressibility के inversely proportional है तो आपकी जो ultrasound wave की velocity है वो भी compressibility के क्या होगी inversely proportional यही अपनने पीछे की class में discuss किया था ठीक है दूसरी अपनने बात की थी amplitude की amplitude क्या था कि कोई भी medium से जब ultrasound wave गुजरती है तो वहाँ पे कोई भी जो particle उसका mean position या उसकी जो original position थी वहाँ से वो कितना displace होता है वही क्या कहलाता है amplitude कहलाता है और amplitude किसके directly proportional होता है energy of the ultrasound wave ठीक है इसके बाद में अपनने बात की थी third जो अपना topic था वो था acoustic impedance acoustic impedance क्या था acoustic impedance एक medium की प्रोपर्टी है जिसके according आपकी ultrasound waves medium से interact करती है यानि कि medium के उपर depend करता है कि ultrasound waves किस तरह से उसके साथ interact करती है ठीक है यह तो अपनने बात की थी पीछे के topic की अब आगे अपन बढ़ेंगे interaction of the ultrasound waves with matter जैसा है कि अपनने acoustic impedance में बात की कि medium के type पे depend करता है कि ultrasound waves किस तरीके से उसके साथ interact करती है वही property क्या कहला थी acoustic impedance अब अपन बात करते हैं कि वो medium से किस तरीके से interact करती है ठीक है ultrasound waves usually have following effect are as important for the diagnostic processor means कि जो acoustic impedance है material वो भी एक important property है और उसके बाद में medium से होने वाले ultrasound के जो interactions है वो भी important है किस reason के लिए कोई भी ultrasound की diagnostic प्रोसेजर करने के लिए ठीक है यहाँ पे वही जो interactions है वो helpful होते हैं amazing के अंदर वो तीन प्रकार के होते हैं first आपका reflection second reflection and third attenuation ठीक है सबसे पहले अपन बात करते है reflection की reflection के बारे में अपने छोटी classes में भी पढ़ा है कि कोई भी wave है वो जब किसी भी medium से टकराती है तो टकरा के उसी angle से वापस आना क्या करता है उस wave का reflection करता है सेम यहाँ पर होगा यहाँ पर आपकी कौन सी waves है ultrasound wave ultrasound wave body के अंदर enter होगी body के अंदर medium है अलग-अलग वो medium से interact होगी और वहाँ पर क्या होगा कुछ waves reflect होती है तो उसी process को अपन बोलते है reflection when ultrasound wave travel from one medium to another medium then a part of ultrasound beam energy reflected back due to the different densities and different acoustic impedance then this phenomena is called the reflection of ultrasound that means कि जब आपकी ultrasound wave एक medium से दूसरे medium में travel करती है तो उस ultrasound beam या फिर ultrasound wave का कुछ part क्या होता है वापस की तरफ reflect होके आता है उसका reason क्या है difference between the densities यानि वो जो दो medium है जहाँ पर वो एक medium से दूसरे medium में जारी है उन दोनों medium के बीच का difference और उन दोनों medium की प्रोपर्टी अकोस्टिक impedance का difference उसी कारण कुछ sound waves reflect होके back आती है इसी phenomenon को यानि इसी घटना करम को अपन क्या कहते है reflection of the ultrasound wave the condition of reflection is that first medium should have low Z value and second medium have high Z that means की ultrasound के reflection के लिए कौन सी condition important है इसके लिए main condition important यह है कि जो आपका first medium उसका acoustic impedance यानि Z की value कम होनी चाहिए किस से second medium से ठीक है अगर यह condition possible होती है तभी आपकी ultrasound wave reflect होंगी otherwise वो reflect नहीं होंगी फिर बाकी के जो other दो phenomena या फिर दो interaction बचते हैं वही वहाँ पे होंगे reflection obeys snails लो reflection किसका rule follow करता है snail का लो जो अपन बहुत छोटी classes में भी पढ़ चुके हैं कि जिस angle से आपकी incident ray आती है उसी angle से reflected ray reflect होती है यही आपका क्या था snails का लो था जैसा कि अपन अब diagram में भी दे सकते हैं diagram में आपके बास दो medium है medium first and medium second medium first की value है Z1 acoustic impedance की medium 2 की है Z1 एक separating surface है जो दोनों medium को separate कर रही है जैसे आपके incident beam आती है वो separating surface से टकराती है और reflect होके चली जाती है यहाँ पर दो angle होते हैं ठीक है incident angle और एक reflected angle snail slow यह कहता है sine I upon sine R is equal to C1 upon C2 is equal to Z1 upon Z2 यानि कि जो incident angle होगा वही आपका क्या होगा reflected angle होगा C1, C2 यहाँ पर क्या है velocity या फिर speed of the US beam Z1 and Z2 are the acoustic impedance the reflected beam of an ultrasound is known as echo अब यह जो reflect होके आ रही है जो beam इसको अपन ultrasonography में एक special word से से जानते हैं जो word है echo, echo के बारे में अपन आगे discuss करेंगे और आपकी जो ultrasound जो amazing होती है उसके अंदर main function जो आपका होता है या फिर main जो role होता है वो किसका होता है इसी reflected beam का होता है जिसके करण आपको किसी भी body organ की image प्राप्त होती है now we will discuss about the reflection second interaction of the matter ठीक है reflection के बारे में पढ़ते हैं अपन reflection is a change in the direction of the ultrasound beam reflection में क्या होता है कि जब एक medium से दूसरे medium में कोई भी wave travel करती है तो difference between the acoustic impedance or difference between the densities इनी reasons के कारण वो क्या करती है अपनी velocity में change करती है और उसके way के अंदर change होता है यानि उसके angle में change होता है वो deviate होती है इसी condition को अपन reflection बोलते है reflection में क्या होता है टकरा के वापिस आती है और reflection के अंदर वो अपनी direction change गरती है उसी phenomenon को अपन reflection बोलते है it occurs due to difference between the acoustic impedance of two medium which does change in the velocity of ultrasound that means यह किसके कारण होता है difference between two acoustic impedance कोई भी दो material के acoustic impedance में difference होने के कारण जिसके कारण ultrasound की velocity के अंदर change आता है और उसके direction में भी क्या हो जाते है changes आ जाते है so that when ultrasound beam transmitted through a separating surface of two medium it gets deviated यानि जैसे ही कोई भी दो medium trade करने वाली surface के बीच में से जब आपकी ultrasound wave transmit होती है तो वो क्या करती है अपने path के अंदर deviation लाती है यानि वो अपने path से deviate हो जाती है इसी phenomenon को अपन reflection बोलते है reflection is not useful for ultrasound imaging ultrasound imaging के अंदर reflection का कोई भी रोल नहीं होता है आपने डाइग्राम में समझ सकते है medium first आपका और medium second incident ray आती है जैसे वो medium first और medium second के separating surface से टकराती है तो वो उसके path के अंदर deviation आता है वो खुद डेविये है तो now we will discuss about the third interaction of the matter attenuation attenuation के बारे में अपने पहले भी पढ़ा था radiation physics के अंदर HVL और TVL के टाइम पे attenuation क्या होता है normally अपने बात करें तो कोई भी beam, radiation, wave जब किसी भी matter से टकराती है तो वहाँ पे क्या होती है एक होती है scattering और एक होता है absorption scattering और absorption दोनों का summation यानि दोनों का sum दोनों का जोड़ी क्या कहलाता है attenuation कहलाता है same वही attenuation यहाँ पे है attenuation is the loss of ultrasound energy when it passes through the medium यानि कि जब किसी भी medium से ultrasound गुजरती है तो उसकी energy में जो loss होता है वही क्या कहलाता है attenuation कहलाता है attenuation is the summation of absorption and scattering of the ultrasound beam in the medium यानि medium के अंदर ultrasound beam का absorption plus scattering इन दोनों का summation ही क्या कहलाता है attenuation कहलाता है attenuation varies with tissue to tissue and it also increases with frequency of the ultrasound beam that means जैसे अपन tissue से दूसरे tissue में यानि एक density से दूसरे density के material में enter करेंगे तो आपकी जो ultrasound wave का attenuation है वो क्या होगा vary होगा यानि कि बदलेगा और जैसे जैसे ultrasound wave की frequency बढ़ेगे attenuation बढ़ता हुआ दिखेगा attenuation is equal to absorption plus scattering attenuation is directly proportional to the frequency अभी अपने पढ़ लिया उपर यह सब चीजे next hence according to the above line we can say that the deeper organ studies needs lesser frequency ultrasound beam and superficial studies need higher frequency that means कि अपने पढ़ा कि जो frequency है उसके directly proportional होता है attenuation जितनी ज़्यादा frequency होगी उतना ही ज़्यादा क्या होगा attenuation होगा तो इसका मतलब यह हुआ कि कोई भी जो deep में जो organ है अगर अपने को उसकी study करनी है तो अपने को क्या करना होगा frequency कम रखनी होगी ताकि उस ultrasound beam का कम से कम attenuation हो और वो deep में जो organ है उस तक पहुँचे और उसकी properties को define करे, diagnose करे ठीक है? similarly अगर अपने को कोई superficial यह organ देखना है तो अपन क्या रखेंगे ultrasound beam की frequency को ज़्यादे रखेंगे यहां पर ठीक है? now we will discuss about the production of US for imaging अब अपन बात करते हैं कि ultrasound wave का production कैसे होता है यानि ultrasonography के अंदर जो अपन ultrasound काम में लेते हैं उसका production कैसे होता है? production of ultrasound for diagnostic purpose is done by the transducer ultrasonography processor के अंदर ultrasound का production किसके द्वारा किया जाता है? transducer के द्वारा किया जाता है transducer को अपन एक दूसरे नाम से भी जानते है जो कि है probe यानि कि जो आपका ultrasonography का probe होता है वो क्या करता है? ultrasound का production करता है transducer work on the principle of the piezoelectric effect that means कि आपका जो transducer किस सिद्धान पर वर्क करता है? piezoelectric effect अब यह piezoelectric effect क्या होता है? इसके बारे में अब भी आपन आगे discuss करेंगे transducer is a device which convert energy from one form to another form that means transducer एक ऐसी device है जो एक energy को दूसरी energy में convert करती है transducer converts mechanical energy into electrical energy and electrical energy into mechanical energy that means transducer mechanical energy यानि कि sound waves को किस में convert करती है electrical energy यानि कि electricity और electrical energy into mechanical energy यानि कि electricity को वो किस में convert कर सकती है mechanical energy किसको बोलते है sound waves को that means कि आपका जो transducer है वो क्या करता है sound waves को electricity में convert करता है और electricity को sound waves में करता है किस principle के base पे piezoelectric effect के base पे ठीक है, now we will discuss about the piezoelectric effect, piezoelectric word is made up of piezo plus electricity which means pressure and electric current, piezoelectric word, two words से मिल कर बना है, piezo plus electricity, piezo का मेंस होता है, pressure, that means sound waves and electricity का में होता है, electric current, ठीक है, In nature, some specific types of crystals are found which works on the principle of piezoelectric effect, nature के अंदर कुछ ऐसे crystals पाए जाते हैं, जो piezoelectric effect के बेस पे work करते हैं, It means that when one surface of these crystals is suspected to the electric current or applied voltage, then the opposite surface of these crystals produce mechanical compression or ultrasound beam, That means यह हुआ कि यह जो crystals है, जो किस पे work कर रहे हैं, piezoelectric effect के principle पे, जब इन crystal की एक surface को electricity दी जाती है, या फिर voltage apply किया जाता है, तो इनकी जो दूसरी surface है, वहाँ से क्या निकलती हैं, mechanical waves निकलती हैं, mechanical compressions निकलते हैं, जिनको अपन ultrasound beam भी बोलते हैं, Similarly, when one surface of these crystal is suspected to the mechanical compression sound wave, opposite surface produce electricity, और इनी crystal की एक और प्रोपर्टी होती है, कि यह process इन में वाइस वर्सा होती है, यानि कि जब आप इनको electricity प्रोवाइड कराते हो, तो दूसरी surface से sound waves निकलती है, और जब आप sound waves प्रोवाइड कराते हो, तो इन में से क्या निकलती है, electricity निकलती है, ठीक है, A typical ultrasound transducer contains piezoelectric crystals, आया समझ में, कि जो आपका transducer होगा किस पे काम कर रहा है, piezoelectric effect पे काम कर रहा है, और कुछ crystals हैं, जिनको अपन बोलते हैं, piezoelectric crystals, वो भी किस पे वर्क करते हैं, piezoelectric effect पे, that means, कि transducer के अंदर जो crystals काम में लिये जाते हैं, वो कौन से होते हैं, piezoelectric crystals, piezoelectric material are also two types, दो प्रकार के होते हैं, एक natural और एक artificial, normally सभी समझते हो, natural जो प्रकरती के अंदर available होते हैं, artificial जो अपन लैब के अंदर prepare करते हैं, artificial का example है, lead, zirconate, titanate, polyvinylidin, fluoride, PVDF, और natural का example है, crystals, overall we can say that a typical transducer does both function, overall अपन यह कह सकते हैं, कि transducer क्या करता है, production of ultrasound, ultrasound का production भी कर सकता है, और detect भी कर सकता है, क्योंकि इसके अंदर दोनों process होते हैं, यह ultrasound को electricity में भी convert करता है, और electricity को ultrasound में भी convert करता है, thank you,